जय हिंद। आइए इस वीडियो में Finkurve financial लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करते हैं, समझने का प्रयास करते हैं कि हमें इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, इसमें इन्वेस्टमेंट करना ठीक रहेगा या नहीं, और अगर पहले से कोई व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं तो उनकी अब आगे की स्ट्रेटजी क्या होगी, उन्हें आगे कौन सी रणनीति अपनानी चाहिए, चूँकि कई दिनों से कंपनी का शेयर प्राइस नीचे की तरफ जा रहा है, ऐसे में उम्मीद है कि उन्हें लॉस भी हो रहा होगा। तो इसी के बारे में इस वीडियो में तफसील से बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जो कंपनी है इसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में, और उस समय शुरू में इस कंपनी का नाम था संजय लीजिंग लिमिटेड। बाद में कंपनी का नाम बदलकर Finkurve financial लिमिटेड कर दिया गया। और अभी यह जो कंपनी काम करती है फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है और एनबीएफसी कंपनी है, अर्थात नॉन बैंकिंग financial कंपनी है। यह कंपनी बैंक की तरह ही काम करती है। समझेंगे इसका मार्केट कैप है 510 करोड़ रुपए। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी मतलब माइक्रो स्मॉल कैप कंपनी इसको कह सकते हैं। शेयर प्राइस देखिए चालीस रुपया बीस पैसा है और अभी डाउन ट्रेंड में अर्थात नीचे की तरफ जा रहा है। हाई लगा चुका है बहत्तर रुपये का। इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है और यह जो हाई लगाया है यह इस ये ऑल टाइम हाई है और इसी साल जनवरी में, जनवरी 2022 में ये अपना हाई लगाया है। उसके बाद से कंपनी का शेयर प्राइस नीचे की तरफ जा रहा है। देखिए इस जो कंपनी का आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो कंपनी का शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन वाला है, मतलब शेयर प्राइस में उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा रहता है, वोलेटिलिटी ज़्यादा बनी रहती है। तो ऐसे कंपनी में जिसका चार्ट पैटर्न इतना वोलेटिलिटी वाला हो, जिसमें उतार चढ़ाव ज़्यादा हो, इसमें रिस्क बना रहता है। यहाँ समझेंगे आप कंपनी का रिटर्न देखिए, एक सप्ताह में, एक माह में और एक साल में तीनों ही रिटर्न इसका निगेटिव में है। एक सप्ताह में 20 परसेंट, एक माह में पॉइंट पचास और एक साल में चार पॉइंट आठ पाँच परसेंट का इसका रिटर्न देखिए निगेटिव है। मतलब कंपनी ने कुछ कमा कर नहीं दिया है, आपसे लिया ही है। वही क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जो कुछ दिन पहले ही कंपनी के आए हैं उसमें देखेंगे क्वार्टरली नतीजे भी कंपनी के कुछ खास नहीं आए हैं। क्वार्टर थ्री में, क्वार्टर टू में कंपनी का रेवेन्यू था दस करोड़ बावन लाख, जो क्वार्टर थ्री में कम होकर रह गया दस करोड़ सैंतीस लाख, अर्थात रेवेन्यू में गिरावट आया है। और प्रॉफिट देखेंगे तो प्रॉफिट भी क्वार्टर टू में एक करोड़ पचपन लाख का हुआ था, लेकिन क्वार्टर थ्री में कम होकर प्रॉफिट नहीं हुआ, लॉस हो गया, माइनस उनहत्तर लाख का कंपनी को इस बार लॉस हुआ है। अर्निंग पर शेयर में भी देखिए गिरावट आया है। क्वार्टर टू में यह पॉइंट वन टू था जो कम होकर माइनस में आ गया है, माइनस जीरो पॉइंट जीरो फाइव। मतलब क्वार्टरली बेसिस पर जो रिजल्ट आया है निकलकर, इससे यह कहा जा सकता है कि मतलब कंपनी के फिलहाल के कामकाज वर्तमान में ठीक ठाक नहीं चल रहे हैं। हो सकता है मैनेजमेंट ठीक काम नहीं कर रहा हो या कंपनी को ऑर्डर नहीं मिला हो, कंपनी के सेल्स नहीं हुआ, लेकिन एक बात तो तय है कि क्वार्टरली नतीजे खराब आए हैं, अर्थात कंपनी का वर्तमान का स्थिति ठीक नहीं है। लेकिन जब आप यहाँ देखते हैं कि कंपनी के पास रिजर्व है 128 करोड़ रुपए का, मतलब कंपनी के पास कैश पैसा है, कंपनी बुरे टाइम में अपने आप को सस्टेन कर सकती है। और यह भी देखेंगे तो क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है। कर्जा देखिए, कंपनी के ऊपर कर्जा है सत्ताईस करोड़ छप्पन लाख का डेप्ट है, लेकिन अच्छी बात यह है कि क्वार्टर टू क्वार्टर अपने डेप्ट को यह कंपनी कम करते जा रही है। असेट्स की बात करें जो कंपनी की खुद की होती है तो वो देखिए 224 करोड़ की है, और अच्छी बात यह है कि साल दर साल इसका जो असेट्स है बढ़ते जा रहा है।
वहीं लियाबिलिटीज़ की बात करें तो लियाबिलिटी चौरासी पॉइंट एक सात करोड़ का है। लियाबिलिटीज़ भी मतलब अच्छा खासा है और लेकिन अच्छी बात यह है कि यह भी साल दर साल कम होते जा रहा है। मतलब ये पॉइंट ठीक है, लॉन्ग टर्म में कंपनी अपने आप को सस्टेन कर सकती है, लॉन्ग टर्म में इसमें ग्रोथ आ सकता है। लेकिन जिस तरह से कंपनी का चार्ट पैटर्न देखने से लग रहा है, कंपनी में वोलेटिलिटी लगातार बनी रह रही है पिछले कई सालों से और आगे भी ऐसी ही उम्मीदें बनी रहेगी। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी भी ठीक ठाक है, देखिए बावन पॉइंट आठ छः प्रतिशत की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स की और इसमें फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर वालों की भी हिस्सेदारी है, पाँच पॉइंट आठ चार प्रतिशत फॉरेन वाले भी इसमें है। चूँकि फाइनेंशियल सेक्टर की कंपनी है, इसकी जो services, इसके जो प्रोडक्ट हैं विदेशों तक में जाते हैं। पब्लिक हिस्सेदारी सिर्फ इकतालीस पॉइंट नौ प्रतिशत की हिस्सेदारी है, मतलब इसमें पब्लिक प्रमोटर्स सब हैं, लेकिन अच्छी बात है कि प्रमोटर्स की हिस्सेदारी ज़्यादा है। लेकिन फिर भी केवल इस लॉजिक से कि इसमें प्रमोटर्स ज़्यादा हैं और कंपनी के पास असेट्स ज़्यादा है, रिजर्व है, इस लिहाज से आप इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं। मेरा जो मेरा खुद का ओपिनियन है इस कंपनी के प्रति वो ये है कि जिस जितना share प्राइस है इस कंपनी का, इससे बेहद कम share प्राइस में इससे अच्छे और इससे ज़्यादा रिटर्न देने वाले कंपनी आपको मिल जाएंगे। तो आप कोई और बेहतर कंपनी तलाश कीजिए जो इसे कम समय में इससे कम share प्राइस में खरीद के आप उससे अच्छा रिटर्न पा सकते हैं। बहुत सारी कंपनियां हैं, खोजेंगे तो मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी, मैं जो बताना चाह रहा था वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे जरूर पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।